ओम गं गणपतये नमः। नमस्कार दोस्तों, मैं Sminil Thatte मेरे YouTube channel पे आप सभी का स्वागत करता हूं। आने वाले गणेश चतुर्थी की आप सभी को हार्दिक शुभकामनाएं। दोस्तों, हमें तो पता है कि गणेश जी को दुर्वा बहुत पसंद है, उसी तरह मोदक भी उन्हें बहुत पसंद है। हम उन्हें मोदक का नैवेद्य हमेशा दिखाते हैं। दोस्तों, आज मैं एक इच्छापूर्ति मनोकामना पूर्ति का आपको एक उपाय बताने वाला हूँ जो गणेश जी को बहुत पसंद है। गणेश जी को गुड़ का एक छोटा टुकड़ा और हम लोग जो पूजा में रखते हैं नारियल या शुभ कार्य मांगलिक कार्य में जो नारियल फोड़ते हैं, उस नारियल का एक या दो टुकड़े और गुड़ का छोटा टुकड़ा गणेश जी की मूर्ति के सामने रखकर उनसे हम और किसी भी दिन रख सकते हैं, मंगलवार, बुधवार, गुरुवार, किसी भी दिन, उस दिन उनके सामने यह गुड़ का टुकड़ा और नारियल के टुकड़े रख के हम उनसे हम कहे कि हे गणेश जी, हमारी यह मनोकामना, हमारी यह इच्छा आप जल्द से जल्द पूरी करें। और उसके बाद आप हर रोज़ दिन में नहाने के बाद 21 बार ओम गं गणपतये नमः, ओम गं गणपतये नमः यह मंत्र 21 बार रोज कहे। दोस्तों, हम हमारी इच्छा, हमारी मनोकामना जो आपने मांगी है वह पूरी होने के बाद फिर से गुड़ और नारियल के टुकड़े गणपति जी के मूर्ति के सामने रखकर हम उनसे यह कहे कि हे गणेश जी, आपने मेरी इच्छा, मेरी मनोकामना पूरी की, इसके लिए आपको धन्यवाद। और फिर वह जो प्रसाद रखा है आपने, नारियल के टुकड़े और गुड़, वह आप और आपके घर के परिवार के लोग खा सकते हैं। उसी तरह हमेशा रोज़ आप ओम गण गण ओम गं गणपतये नमः का मंत्र का पाठ रोज 21 बार करते रहे, उससे गणेश जी की कृपा आप पर हमेशा बरसती रहेगी। दोस्तों, आप सभी को फिर से मैं एक बार गणेश चतुर्थी की शुभकामनाएं देता हूं। आपकी सेहत और आपकी आपकी सेहत अच्छी रहे, आपकी हर मनोकामना पूरी हो, यह मैं गणेश जी को प्रार्थना करता हूँ।
दोस्तों, मेरे यूट्यूब चैनल को लाइक करें, शेयर करें और सब्सक्राइब ज़रूर करें ताकि मेरे नए नए वीडियोस आप तक तुरंत पहुंच सके। धन्यवाद। Thank you.